इस तरह से आप एक बार kundru ki sabji ज़रूर बनाएँ। यकीन मानिए, आप बार बार बनाना चाहेंगे और सब लोग आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। Welcome back to Susam kitchen magic by Monika. इस सब्ज़ी के अंदर हम प्याज और लहसुन का यूज़ नहीं करेंगे और ये सब्ज़ी बिना प्याज लहसुन के ही बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले मूंगफली। मूंगफली का टेस्ट इस सब्ज़ी में बहुत अच्छा आता है। कुंदरू, कच्चा नारियल और ये कश्मीरी लाल मिर्च है, जिसे मैंने करीब पानी में भिगो कर रख दिया था। ये मिर्च बिल्कुल भी तीखी नहीं होती हैं और इससे सब्ज़ी में इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम कुंदरू को सबसे पहले कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से चार पीस में हम कट कर लेंगे। अगर बड़ा पीस है तो आप थोड़ा एक पीस और ज़्यादा कट कर लीजिए। अगर कहीं से बीज पके हुए हैं तो आप उन्हें बीच में से निकाल दीजिए। इस तरह से सारे कुंदरू हम अपने काट कर तैयार कर लेंगे। अब मिक्सी में थोड़ा बड़ा बड़ा नारियल को काट कर डालेंगे। हमें इसे सूखा ही पीसना है लाल मिर्च के साथ। अगर नहीं पिस रहा है तो सिर्फ एक या दो स्पून ही पानी डालिए, ज़्यादा पानी का यूज़ मत कीजिए। अब हम इसमें साथ में लाल मिर्च डाल देंगे और इसे देखिए दरदरा पाउडर बना लेंगे। हमारा पाउडर बनकर एकदम तैयार हो गया है। इसे बारीक नहीं करना है, दरदरा ही रखना है। कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। अब हम इसमें जीरा डाल देंगे और साथ में हम इसमें राई डालेंगे। दोनों को तड़कने देंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। अब हम डालेंगे इसमें मूंगफली। गैस की फ्लेम को हम लो ही रखेंगे जिससे कि मूंगफली अंदर तक सिक जाए, ना तो जलें और एक बराबर सिकें, इसलिए हमें इसे चलाते रहना है। ये देखिए मूंगफली सिकना शुरू हो गई हैं और इसका कलर बदल गया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे करी पत्ता और साथ ही कुंदरू। कुंदरू को भी हमें बराबर चलाते हुए भून लेना है। करीब सात आठ मिनट हमें लगेंगे, कुंदरू हमारे पक जाएंगे, तब तक हम इन्हें हमें इन्हें बराबर चलाते हुए भूनना है। गैस की फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। इस तरह से ये kundru ki sabji बनकर बहुत ही टेस्टी लगती है, आप ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए कुंदरू पक गए हैं और कुछ इस तरह के हो गए हैं। अब हम इसमें लाल मिर्च और नारियल का जो पेस्ट हमने बनाया है उसे डाल देंगे। अब हमें इसे गैस की फ्लेम को आप तेज़ भी रख सकते हैं, लेकिन आपको इसे बराबर चलाते हुए बना पकाना है, नहीं तो आप मीडियम रखें जिससे कि नीचे नहीं लगे। करीब दस बारह मिनट मुझे लगे हैं। हमें इसे इसी तरह से चलाते हुए नारियल का पानी पूरी तरह से सुखा लेना है।
इसमें हम ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं करते हैं और कम मसालों के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। बराबर चलाते हुए हमें नारियल का पानी सुखा लेना है। आप एक बार बीच में चेक कर सकते हैं, अगर नारियल का पाउडर स्पून से मुंह में टेस्ट करके देख लीजिए, अगर पानी आ रहा है तो इसका मतलब सब्ज़ी नहीं बनी है। जब ये नारियल का बुरादा थोड़ा सूखा हो जाएगा तब हम इसमें मसाले डालेंगे। हमने नमक डाल दिया है, साथ में हम डाल देंगे धनिया पाउडर और अब हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। मसालों को हम सब्जी में मिक्स कर लेंगे। सब्जी हमारी करीब करीब बनकर तैयार ही हो गई है। अब हम थोड़ी इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। जितना भी तीखा आपको पसंद है आप उसी अकॉर्डिंग लाल मिर्च यूज़ कर सकते हैं। जो कश्मीरी मिर्च हमने पहले डाली है वो बिल्कुल भी तीखी नहीं होती हैं। ये देखिए अब हमारी सब्जी बनकर एकदम तैयार हो गई है। कुछ इस तरह का सब्जी में हमें नारियल का पाउडर चाहिए। देखिए इसमें ड्राइनेस आ गई है। अब हमारी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। दो तीन मिनट के लिए हम और इसे थोड़ा चलाते हुए भून लेंगे, जिससे मसाले सब्जी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं और अपना फ्लेवर छोड़ें। अब हम इस सब्जी को सर्व कर लेंगे। आप ये सब्जी पूरी, पराठा, चपाती चाहे जिसके साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगी और सबको बहुत पसंद आएगी। Thank you.